नमस्ते दोस्तों, जोहार। मैं Abhishek Chakraborty आप सभी का फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों आप सभी के डिमांड पर जो है Class 12 का English Core का जो है syllabus बताया जा रहा है और syllabus ही नहीं दोस्तों, केवल आपके बीच जो है कई महत्वपूर्ण क्वेश्चंस भी बताया जाएगा जो कि सेकंड टर्म के एग्जाम्स में आने की काफी ज्यादा संभावना है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और अगर चैनल पर नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके अपना फीडबैक देना ना भूलिएगा कि आपको ये पूरा कोर्स कंप्लीट करना है या नहीं। और दोस्तों मैं साथ ही बता देना चाहूंगा, अगर इस वीडियो में फाइव हंड्रेड लाइक्स कंप्लीट होते हैं तो जो है आपको English Core का जो है कंप्लीट syllabus जो है उसका आपको बताया जाएगा और उसके साथ ही कई कोई महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर्स भी करवाए जाएंगे। तो शुरू से लेकर इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए ताकि आपके जो है एग्जाम्स में जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाए और English Core में क्या-क्या आने वाला है, क्या-क्या नहीं आने वाला है उसके बारे में भी इस वीडियो में कंप्लीट आपको जानकारी दी जाएगी। और अगर आप चाहते हैं कि मैं और भी किसी तरह के वीडियोस बनाऊं तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों बिना किसी तरीके वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं English Core का जो है सेकंड टर्म का syllabus, जिसमें हम लोग को जो है दो बुक्स पढ़ना है। उसमें पहला जो बुक है यहाँ पे आप देख सकते हैं, पहला बुक है फ्लेमिंगो, ठीक है, जिसमें दो सेक्शंस हमें पढ़ना है, prose sections and poetry section, ठीक है। तो प्रोज सेक्शन का हम लोग देख लेते हैं कि क्या-क्या चैप्टर्स हमें पढ़ना है और क्या-क्या नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहला जो दिया गया है लेसन फोर, ठीक है। लेसन फोर में जो यहाँ पे है the rat trap, इनके जो राइटर है वो है सेल्मा लेगरलोफ, ठीक है। तो सेल्मा लेगरलोफ के बारे में भी जान लेना जरूरी है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि इससे पहले जो मॉडल पेपर और प्रीवियस मॉडल पेपर में जो है कई क्वेश्चंस में जो है ऑथर का नाम जो है पूछा गया है, ठीक है। तो दोस्तों इसको आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। इनके बारे में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं ऑथर के बारे में। दोस्तों यहाँ पे क्या लिखा गया है, Selma Lagerlof was a Swedish writer whose stories have been translated into many languages, ठीक है। वो कहाँ के राइटर थे दोस्तों? स्वीडिश, ठीक है। उनका जन्म कब हुआ था दोस्तों? बीस नवंबर 1858 को, और उनकी जो मृत्यु हुई थी, देहांत हुआ था सिक्सटीन मार्च 1940 को, ठीक है। याद रखिएगा दोस्तों उन्हें नोबेल प्राइज जो है लिटरेचर में मिला है कब? 1909 में, ठीक है। आगे जान लेते हैं दोस्तों इनके बारे में। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कुछ मेन कैरेक्टर्स दिया गया है the rat trap story के बारे में, जिसके बारे में आप सभी को पता होना चाहिए। और दोस्तों ये अभी ट्रेलर है, ठीक है, पिक्चर अभी बाकी रहेगा, तो आप सभी को मैं थोड़ा सा बता देता हूं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो इसमें जो आपको मेन कैरेक्टर देखने को मिलेगा, पहला है पेडलर, उसके बाद है the old crofter, उसके बाद है दोस्तों the iron master, उसके बाद दोस्तों है इडला विलमेंसन, ठीक है। याद रखिएगा ये आपके कुछ कैरेक्टर्स है, तो उनके बारे में आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों मैं कुछ कुछ थोड़ा सा बता देता हूं एक कैरेक्टर के बारे में जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर में, ठीक है। पहला जो आप देख रहे हैं ये पेडलर, ठीक है, अ वेगाबॉन्ड यानी एक आवारा, ठीक है, सेल्स रेट ट्रैप्स यानी चूहादानी, ठीक है। He knows very well that his business was not profitable, ठीक है, इसलिए वह भीख भी नहीं मांगता है और कभी-कभी चोरी भी करता है। अपने आप को बहुत बड़ा फिलोसोफर यानी दार्शनिक समझता है। According to him the whole world is nothing but a big rat trap, उसके अनुसार पूरी दुनिया एक बहुत बड़ी चूहेदानी है। तो दोस्तों ये तो मैंने अभी ट्रेलर बताया, पिक्चर अगर आपको पूरा जानना है, पूरा टॉपिक जानना है तो नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपको पढ़ना है या नहीं, ठीक है।
और भी कई कैरेक्टर्स हैं, उनके बारे में जो है मैं सेपरेट वीडियोस लाऊंगा चैप्टर वाइज। अगर आप लोग चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए आगे जान लेते हैं कि कौन से चैप्टर्स है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर और महत्वपूर्ण चैप्टर है, ठीक है। आगे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों लेसन फाइव का नाम क्या है? लेसन फाइव है इंडिगो, ठीक है। इनका जो राइटर है इनका नाम क्या है दोस्तों? लुइस फिशर, ठीक है। तो इंडिगो जो है दोस्तों एक विशेष तरह की जो है खेती किया जाता था जिसे हम लोग नील की खेती के रूप में जानते हैं, ठीक है। जिस खेत में यह खेती किया जाता था वो जो है बंजर हो जाता था दोस्तों। तो इसको लेकर एक आंदोलन चला था जिससे रिलेटेड एक जो है आपका चैप्टर्स दिया गया है, ठीक है, Class 12 में English Core में। तो दोस्तों उनके बारे में भी जान लेते हैं जो इनका राइटर है, इनका राइटर का नाम है लुइस फिशर, ठीक है। उनके बारे में क्या लिखा गया है, अबाउट ऑथर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। Louis Fischer was an American journalist. वो क्या थे? एक अमेरिकन जर्नलिस्ट थे जिनका जन्म होता है दोस्तों 29 फरवरी 1896, 29 फरवरी 1896 को, और उनका देहांत जो होता है, उनकी मृत्यु जो है 15 जनवरी 1970, ठीक है। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं उसके बारे में भी जान लेना जरूरी है इस चैप्टर्स में भी दोस्तों। पहला जो आप सभी को मालूम होगा कि इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल निभाए थे महात्मा गांधी और राजकुमार शुक्ला जी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों है सी एफ एंड्रूज, कस्तूरबा गांधी और देवदास, ठीक है। ये कुछ महत्वपूर्ण कैरेक्टर्स हैं, इनके बारे में जो है मैं कंप्लीट वीडियो लाऊंगा जिसमें आपको पूरा फुल एक्सप्लेनेशन के साथ जानकारी मिल जाएगी। थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। This story is based on interview taken by Louis Fischer of Mahatma Gandhi. Important character में जो मैंने बताया महात्मा गांधी है। राजकुमार शुक्ला के बारे में मैं थोड़ा सा बता देता हूं। A poor share cropper from Champaran, ठीक है, एक गरीब बटाईदार यानी किसान है। सी एफ एंड्रूज जो है a follower of Gandhi ji, Gandhi ji के एक अनुयायी है, ठीक है। और आपको मालूम होगा कस्तूरबा गांधी के बारे में जो महात्मा गांधी जी की वाइफ थी, ठीक है। देवदास जो है youngest son of Mahatma Gandhi का है, ठीक है। उसके बाद चलिए दोस्तों इसके बारे में भी मैं अलग से वीडियो लाऊंगा। नीचे आप लोग कमेंट और लाइक करके अपना फीडबैक देके बताइएगा कि आप लोगों को इससे रिलेटेड क्लासेस करनी है या नहीं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट को देख लेते हैं दोस्तों, जो चैप्टर आने वाला है वो है आपका लेसन एट, ठीक है। नाम क्या है चैप्टर का? गोइंग प्लेसेस, ठीक है। इसके जो राइटर है दोस्तों ए आर बार्टन है, ठीक है। ऑथर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि ऑथर से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो इस बार भी एग्जाम्स में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। A R Barton was a modern English writer, ठीक है, आधुनिक अंग्रेजी लेखक है, ठीक है। उनका जन्म होता है सत्रह दिसंबर नाइनटीन थर्टीन को, ठीक है, और उनकी मृत्यु होती है, देहांत होता है चार अप्रैल नाइनटीन फोर्टी थ्री को, याद रखिएगा। इस जो चैप्टर है इस चैप्टर में भी कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स है जिसके बारे में आप सभी को जानना जरूरी है। उसके बारे में मैंने शॉर्ट नोट्स लिख दिया, कभी-कभी इससे रिलेटेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे, इसलिए मैंने कहा था कि वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से सुनिएगा और पेन एंड पेपर के साथ इसे नोट डाउन करते चलिए, काफी ज्यादा आप लोग को नॉलेजेबल वीडियोस आगे मिलते रहेंगे। तो पहला इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है आपका सोफी, ठीक है, जो कि एक डे ड्रीमर गर्ल है, जो कि क्या है, एक डे ड्रीमर गर्ल है। उसके बाद है Jancy, Sophie's classmate and friend है, उसका एक क्लासमेट भी है जेंसी और उसकी दोस्त भी है, ठीक है।
जियोफ जो है सोफीज एल्डर ब्रदर है, ठीक है, उनका बड़ा भाई है, ठीक है। डैनी कैसी जो है एक आयरन आयरिश फुटबॉलर है, क्या है दोस्तों, एक आयरिश फुटबॉलर है, ठीक है। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने जाना फ्लेमिंगो बुक के प्रोज सेक्शन से कौन-कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं। अब हम लोग जान लेते हैं कि पोएट्री सेक्शन से जो है कौन-कौन से पोएम आ रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं पोएम 4, पोएम का नाम है अ थिंग ऑफ ब्यूटी। इनके पोएट जो है जॉन कीट्स है, ठीक है। इनके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। John Keats was an English romantic poet. इनका जन्म जो है 31 अक्टूबर 1795 को हुआ है। इनका देहांत जो है 23 फरवरी 1821 को हुआ है, ठीक है। इनके बारे में थोड़ा सा हम लोग इस पोएम के बारे में जान लेते हैं। In this poem John Keats, a great romantic poet, considers that a thing of beauty is joy forever, it is a constant source of happiness, ठीक है दोस्तों। इसके बारे में मैं, अ, फुल एक्सप्लेनेशन वाला वीडियो लाऊंगा, आप लोग उसमें जान लीजिएगा। काफी अच्छा पोएम है और इसको पढ़ने के बाद आप सभी को काफी अच्छा फील होगा। तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने जाना क्या फ्लेमिंगो बुक के जो है पोएट्री सेक्शन से जो पहला पोएम जो अभी तक जाना, उसके बाद और एक पोएम जो है दोस्तों पोएम 5 से भी आपका क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिसका नाम है अ रोड साइड स्टैंड, जिसके पोएट है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, ठीक है। उनके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। Robert Frost was an American poet, वो जो है एक अमेरिकन पोएट है। उनका जन्म दोस्तों जो हुआ था 26 मार्च 1874 को और उनका देहांत जो हुआ था 29 जनवरी 1963 को। दोस्तों अभी तक हम लोगों ने पढ़ा फ्लेमिंगो बुक के कौन-कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं, पोएट्री सेक्शन से कौन-कौन से पोएम आ रहे हैं। तो दोस्तों English Core में Class 12 में और एक बुक हम लोग को पढ़ना है जिसका नाम है विस्टास। उसमें जो है आपको कौन-कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं उसके बारे में भी कंप्लीट जानकारी देते हैं आपको। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप सभी को मैं फिर से बता देता हूं, अभी जो है आप लोग को शॉर्ट में जो है वीडियोज के द्वारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताए जा रहे हैं। अगर आप वाकई चाहते हैं कि इस वीडियो के बाद मैं एक सीरीज लाऊं वीडियोज का जो कि आपका कंप्लीट English Core का आपका सॉल्यूशन होगा, तो दोस्तों प्लीज लाइक एंड कमेंट और शेयर करके अपने ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा वीडियो को। दोस्तों पहला जो विस्टास जो बुक है उसमें जो पहला चैप्टर दिया गया लेसन 5 जो है सेकंड टर्म का सिलेबस में, चैप्टर का नाम है आपका should wizard hit mommy. इनका जो ऑथर है, लेखक है, उनका नाम है जॉन अपडाइक, याद रखिएगा। और दोस्तों ऑथर के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं हम लोग। John Updike was an American novelist, poet, short story writer. इनका जन्म दोस्तों 18 मार्च 1932 को हुआ है। इनका देहांत जो है दोस्तों आपका 27 जनवरी 2009 को हुआ है। इस चैप्टर्स में भी कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स हैं, मेन कैरेक्टर्स है, उसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। पहला दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या दिया गया है, जैक फादर ऑफ जो। जो जैक जो है आपका जो का पिताजी है। जैक जो है आपका कौन है, जो की पिताजी है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। Jo is Jack's little daughter, जो जो है जैक का लिटिल डॉटर है, ठीक है, बेटी है, छोटी बेटी है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों है रोजर संक, ठीक है, a small black and white American animal, ठीक है। उसके बाद दिया गया द विजार्ड, ठीक है, ये क्या है, एक मैजिशियन है, यानी एक जादूगर है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज याद रखिएगा, मैं कुछ बता देता हूं थोड़ा सा। जैक जो है अपनी बेटी को डेली जो है कहानियां सुनाया करता था, ठीक है। यहाँ पे रोजर संक के बारे में दिया गया है क्या, a small black animal, black and white American animal, ठीक है। विजार्ड के बारे में अभी मैंने बताया वो क्या थे, एक मैजिशियन थे, यानी एक जादूगर थे, ठीक है। मदर, मदर जो है उसके बाद एक दिया गया आपका कैरेक्टर मदर शंख, ठीक है, मदर ऑफ रोजर शंख, ठीक है।
आउल के बारे में दिया गया एक जो है वाइस कैरेक्टर है दैट सॉल्व्स द प्रॉब्लम, जो भी कुछ भी प्रॉब्लम्स आती है उसे वो सॉल्व करने की कोशिश करता है। उसके बाद दिया गया दोस्तों इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है क्लेयर, ठीक है, wife of Jack, mother of Joe, ठीक है। अब दोस्तों आगे हम लोग कुछ चैप्टर्स जान लेते हैं जो आपके एग्जाम्स में आ रहे हैं विस्तार से। वो है आपका लेसन 6। वो क्या है दोस्तों आपका लेसन 6, जिसका नाम है क्या, on the face of it, ठीक है। उसका जो लेखक है दोस्तों उसका नाम है क्या, सुसन हिल, ठीक है। तो उनके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं दोस्तों। Susan Hill is an English author of fiction and non fiction works, ठीक है। उनका जन्म दोस्तों याद रखिएगा कब हुआ है, फिफ्थ फरवरी 1942 को, ठीक है। उसके बाद दोस्तों उनसे रिलेटेड भी जो है, इस चैप्टर से रिलेटेड भी कुछ इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स है, उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। पहला है मिस्टर लैम। क्या है दोस्तों उनका नाम क्या है, मिस्टर लैम, ठीक है। An old man, he has tin leg because one of his legs was blown off the war, ठीक है। मिस्टर लैम जो है एक बूढ़ा व्यक्ति है, उसका एक टांग टीन का है क्योंकि उसका एक टांग युद्ध में उड़ गया था, ठीक है, याद रखिएगा। Children tease him by calling Lamey Lamb, ठीक है, बच्चे उसे जो है लंगड़ा लैम कहकर पुकारते थे, याद रखिएगा दोस्तों, ठीक है। उसके बाद है और एक कैरेक्टर है डेरी, ठीक है। A small boy Derry main problem is his burnt face, ठीक है। One side of his face was eaten up by acid. दोस्तों याद रखिएगा, इसमें मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूं। डेयरी जो है एक छोटा सा लड़का है, उसका मुख्य जो समस्या है उसका जला हुआ चेहरा, उसके चेहरे का एक हिस्सा जो है एसिड खा गया है, याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों और एक कैरेक्टर है डेरीज मदर, ठीक है। दोस्तों मैं इससे रिलेटेड भी जो है वीडियोस कंप्लीट लाऊंगा। अभी जो मैं इंपॉर्टेंट चीज आपको नोट्स करवा रहा हूँ, प्लीज पेन एंड पेपर के साथ कॉपी में नोट करते चलिए और एक बार वीडियो को फिर से दोबारा देख लीजिएगा कहीं डाउट लगे तो, ठीक है। और दोस्तों उसके बाद जो अगला जो चैप्टर दिया गया वो है आपका लेसन 8, ठीक है। लेसन 8 के बारे में मैं थोड़ा सा आप सभी को बता देता हूं। मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड, ठीक है, जिसमें आपका दो पार्ट है। पहला पार्ट है the cutting of my long hair, ठीक है, जितकला सा जो है इनके ऑथर है, याद रखिएगा दोस्तों। ये जो आपको इस बार के जो सिलेबस में जो है इसको नहीं पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि इस बार आपको इसे शामिल नहीं किया गया। इस बार जो आपका मेमोरीज ऑफ चाइल्डहुड में जो आ रहा है दोस्तों वो आ रहा है आपका पार्ट 2, जिसका नाम है we too are human beings, ठीक है। इनके जो ऑथर है उनका नाम है बामा। क्या नाम है दोस्तों, याद रखिएगा, बामा, ठीक है। तो दोस्तों याद रखना है क्या, we too are human beings जो है जो बामा के द्वारा लिखा गया है, ये पार्ट पढ़ना है। इस बार जो आप लोग का एग्जाम में ये आएगा। Bama is a pen name of Tamil Dalit women from a Roman Catholic family. Born कब हुआ है, इनका जन्म जो हुआ है दोस्तों 1958 को हुआ है, ठीक है, याद रखना है, ठीक। उसके बाद दोस्तों आगे जो हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं इसमें मेन कैरेक्टर के बारे में। एक जो मेन कैरेक्टर खुद जो है नरेटर है, जो लेखक है वो खुद है, और दोस्तों एक है आपका एनन, वो जो है आपका बामाज एल्डर ब्रदर है, बामा का बड़े भैया है, ठीक है। We too are human beings by Bama is a story about untouchability, ठीक है दोस्तों। ये जो है आपका छुआछूत से रिलेटेड जो है आपका जानकारी दिया गया है कि छुआछूत जो है एक अभिशाप की तरह से है, उसके बारे में बताया गया किस तरह से वो फेस करते हैं इसके बारे में। तो इस प्रॉब्लम को लेकर इस चैप्टर्स को लिखा गया, काफी अच्छा चैप्टर है, बेहतरीन चैप्टर है, इसे जो है आप सभी ध्यान से पढ़िएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आपको एग्जाम में इससे रिलेटेड आपको देखने को मिलेगा, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग बात कर लेते हैं बुक्स के अलावा जो आपके एग्जाम में काफी ज्यादा मार्क्स जो आप ला सकते हैं, वो है आपका पहला राइटिंग सेक्शन से आपका है नोटिस राइटिंग, लेटर राइटिंग, उसके बाद रिपोर्ट राइटिंग, उसके बाद दोस्तों note making and summary writing, जिसमें आपका अनसीन पैसेज भी शामिल है। तो दोस्तों ये था आपका English Core का कंप्लीट सिलेबस। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट होगा कि प्लीज आप सभी इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे मेरा इंस्टाग्राम का आईडी दिया गया, वहां जाके आप मैसेज करके सवाल पूछ सकते हैं। Twitter Account का आईडी भी दिया गया, आप मुझे ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोग को नोट्स वगैरह चाहिए हो तो आप मेरे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तीनों का जो है आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, तीनों के बारे में यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो दोस्तों आशा करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो में 500 लाइक्स आ जाते हैं तो आपको तय मानिए कि इंग्लिश का जो है कोर का आप लोग का सीरीज जो है अब रेगुलर आते रहेगा। तो दोस्तों आशा करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो बिल्कुल लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।